नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं आपके साथ अंकिता। वर्ल्ड कप 2023 में भारत और ऑस्ट्रेलिया अपने अभियान की शुरुआत एक दूसरे के खिलाफ ही करेंगे। 8 अक्टूबर को चेन्नई में दोनों टीमों की टक्कर होगी। इस टक्कर से पहले एक दूसरे को परखने के कुछ मौके भारत और ऑस्ट्रेलिया को मिले हैं। शुक्रवार यानी कि 22 सितंबर से भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन वनडे मैचों की सीरीज शुरू हो रही है, जिसका पहला मैच मोहाली में खेला जाएगा। ऑस्ट्रेलियाई टीम के सामने रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन जैसे दिग्गज भारतीय स्पिनर्स से निपटने की चुनौती होगी, लेकिन मैच से पहले उसके बल्लेबाजों को सिर्फ 16 साल के स्कूली स्पिनर ने परेशान कर दिया। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच शुक्रवार 22 सितंबर से मैच शुरू होगा। सीरीज का पहला मैच मोहाली के पीसीए स्टेडियम में खेला जाएगा। ये सीरीज हर लिहाज से दोनों टीमों के लिए वर्ल्ड कप से पहले का ट्रेलर और तैयारी का आखिरी मौका है। ऐसे में जो भी कमियां होंगी दोनों ही टीमें इस सीरीज में उसे दूर करने की कोशिश करेंगी। सीरीज से पहले ही मैच में दोनों ही टीमों को कुछ ऐसी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा जो वर्ल्ड कप से भी उनके सामने आएंगी। ऑस्ट्रेलियाई टीम के सामने रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन जैसे दिग्गज भारतीय स्पिनर से निपटने की चुनौती होगी, लेकिन मैच से पहले उसके बल्लेबाजों को सिर्फ 16 साल के एक स्कूली स्पिनर ने परेशान कर दिया। मोहाली के पीसीए स्टेडियम में मैच से पहले ऑस्ट्रेलियाई टीम ने जमकर अभ्यास किया। समाचार एजेंसी पीटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक ऑस्ट्रेलियाई टीम को नेट्स में गेंदबाजी के लिए एक बाएं हाथ के फिंगर स्पिनर की जरूरत थी, क्योंकि उसके स्पिनर एडसन एगर इस सीरीज का हिस्सा नहीं है। ऐसे में पंजाब की अंडर 19 टीम के गेंदबाज sameer khan को ये मौका मिला और युवा गेंदबाज ने न सिर्फ स्टीव स्मिथ जैसे दिग्गज बल्लेबाज को प्रभावित किया, बल्कि marcus stoinis को भी खासा परेशान किया। सिर्फ 16 साल की उम्र और 5 फुट के कद वाले sameer khan 11वीं में पढ़ते हैं और कपूरथला के रहने वाले हैं। उनके पिता जो चादर के बिजनेसमैन हैं, बेटा लेकिन खुद को क्रिकेट की ऊंचाइयों पर ले जाना चाहता है और ऑस्ट्रेलियाई के दिग्गज बल्लेबाजों के सामने गेंदबाजी कर जरूर sameer khan के हौसले बुलंद हुए होंगे। खास तौर पर 6 फुट 4 इंच लंबे विस्फोटक बल्लेबाज marcus stoinis को तो समीर ने सबसे ज्यादा परेशान किया, उनकी कमजोरी को भी खोलकर रख दिया। मोहाली में शुक्रवार के मुकाबले से पहले अगर 16 साल के स्पिनर्स ने भी ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों को परेशान किया तो मैच में रवींद्र जडेजा के सामने उनको खासा संघर्ष करना पड़ सकता है। सिर्फ इतना ही नहीं, वर्ल्ड कप में चेन्नई के स्पिनर्स की मददगार पिच भी ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों को भारतीय स्पिनर के सामने मुश्किलें झेलनी पड़ेंगी। ऐसे में pat cummins तो यही उम्मीद करेंगे कि sameer khan के खिलाफ बल्लेबाजी से कुछ मदद उनके बल्लेबाजों को भी मिली हो। तो इस वीडियो को लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि एक भी खबर मिस ना होने पाए।